Good morning everybody, Success Point Deoband में आपका फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम करते हैं जीके सीरीज नंबर सैंतालीस, जो इसमें भाग चार होगा भारत के भूगोल का। आज इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं हम। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा भारत के पर्वत और पर्वत श्रेणियाँ। देखना पर्वत में या फिर पहाड़ और पर्वत में क्या डिफरेंस होता है, ये भी हम बखूबी बहुत डीपली आज समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखना भारत के पर्वत और पर्वत श्रेणियाँ क्या होते हैं पर्वत, और इसमें कौन कौन से हम पर्वत पढ़ेंगे। देखना जैसे पर्वत और पहाड़ है ना, एक तो होता है क्या पहाड़ और एक पर्वत, इनमें क्या डिफरेंस होगा दोनों में, पहाड़ और पर्वत में। हिल एंड माउंटेन, ये तो हिल्स हो जाएंगे, और ये माउंट, माउंट में क्या डिफरेंस देखना। जैसे एक स्थिति ऐसी होगी, कोई भी स्थलाकृति, ये क्या हो जाएंगे, जो भाग ऊपर उठेगा पर्वत या पहाड़, और जो नीचे का भाग होगा ये हो जाएगी घाटी, वैली, ये तो वैली हो जाएगी, और ये पर्वत या पहाड़। तो पर्वत क्या होते हैं, पर्वत है ना, माउंट जिसको इंग्लिश में माउंटेन कहेंगे, शॉर्ट में माउंट लिखते हैं। इसकी तीन शर्तें होती हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। देखना फर्स्ट क्या होगी कि उसकी जो ऊंचाई है ये एक हज़ार मीटर या उससे अधिक ही होनी चाहिए, एक हज़ार मीटर से अधिक ऊंचाई होनी चाहिए, ये तो क्या ऊंचाई। और सेकंड उसकी कंडीशन होगी कि उस पर दो तेज ढलान होने चाहिए। जैसे ये होगा यहाँ पर, ये पर्वत अगर हम समझते हैं तो इस पर दो तेज ढलान होंगे, तीव्र ढलान, तो ये क्या आ जाएंगे, तीव्र ढलान, ये तीव्र ढलान हो जाएंगे। और नंबर तीन हो जाएगा इसमें कि उसकी जो दृश्यता है, विजिबिलिटी, दृश्यता ये हमें तीन सौ मीटर की दूरी पर दिखाई देनी चाहिए, अर्थात इस पर कौन से वृक्ष या कौन सी प्लांटेशन उगी है, ये क्या हो जाएगा पर्वत। अगर ये तीनों कंडीशन है, तीनों में जो पहले वाली है ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि उसकी ऊंचाई एक किलोमीटर या एक हज़ार मीटर होनी चाहिए। एक हज़ार मीटर का मतलब क्या हुआ, एक किलोमीटर, उसकी ऊंचाई कितनी, एक किलोमीटर कम से कम होनी चाहिए, अब वो चीज़ पर्वत हो जाएगी। अगर ये कंडीशन उसमें लागू नहीं होती अब वो पहाड़ हो जाएगा। यानी कि आप ये समझिए कि जो बहुत ऊंचाई के होते हैं जिसमें दो धार तेज ढलान भी होते हैं वो तो पर्वत हो जाएंगे, और जिनकी ऊंचाई कम रहती है ढलान नहीं होते वो पहाड़ हो जाएंगे। तो पहाड़ क्या होते हैं और पर्वत, अगर कोई स्थलाकृति पर्वत नहीं तो पहाड़ हो जाएगी फिर, है ना। तीनों कंडीशन, तीनों में जो पहले वाली है ये इंपॉर्टेंट है, ये होनी ही अनिवार्य है। तो देखना जो माउंटेनिंग हम रेंज पढ़ते हैं हिमालय पर्वत भारत की, इसमें कई चीज़ें आती हैं। एक तो हिमालय पर्वत आ जाएगा, ये himalyan रेंज आ जाएगी ऊपर जो दिखाई दे रही है शेडेड भाग, आप चित्र में देखिएगा मैप में। और दूसरी एक हम अरावली पर्वतमाला पढ़ेंगे, अरावली, और एक दक्षिण के हम ये पश्चिमी घाट और एक पूर्वी घाट ये पढ़ते हैं, और एक इसमें पूर्वोत्तर के आ जाएंगे। तो ये हम चीज़ें पढ़ेंगे, यानी कि ये चार पार्ट हुए हैं, इनकी स्टेट वाइज हम सारे पर्वत और पहाड़ पढ़ेंगे कि कहाँ पर पर्वत हैं, किस राज्य में स्थित हैं, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो आगे बढ़ते हैं इसमें हम इस मैप में पहले हम हिमालय से करते हैं शुरुआत, हिमालय रेंज। तो देखना <clears throat> पहाड़ और पर्वत में तो अंतर आपको बताया है।
हिमालय रेंज में आप देखिएगा, himalyan रेंज में ये जो ऊपर के जो पहाड़ या पर्वत हैं, है ना, इसमें कौन कौन से कहाँ हैं, बाकी इसमें अलग भी आपको बताएं कि इसका पार्टीशन कैसे हुआ है। देखना इधर तो पाकिस्तान आ जाएगा, पाकिस्तान में ये क्या आ जाएगा, सुलेमान पर्वत। अफगानिस्तान में हिंदू कुश पर्वत या फिर तोरा बोरा, इसका दूसरा नाम क्या है, तोरा बोरा, तोरा बोरा की पहाड़ियाँ। और इसके पार्टीशन किए गए हैं, एक तो हम हॉरिजेंटली इसके पार्ट करते हैं चार, फिर इसमें जैसे होता है ट्रांस हिमालय, वृद्ध हिमालय, लघु या मध्यम हिमालय और शिवालिक हिमालय, यानी कि एक दो तीन और चार, अभी आगे आपको स्लाइड में बताएंगे। और एक पार्ट हो जाएंगे इसमें वर्टिकली इस तरीके से, ये पश्चिम से पूरब भी बांटा गया है इस तरीके से, west to east, west to east का पार्ट हो जाएगा, है ना। यहाँ पर ये ब्रह्म कौन सी, सिंधु नदी, सिंधु नदी से और ब्रह्मपुत्र नदी तक के ये भाग हो जाएंगे इसके वन टू थ्री फोर, है ना। तो जैसे पंजाब हिमालय, ये नेपाल हिमालय, यहाँ पर असम हिमालय आ जाएगा और एक इसमें कुमायूं हिमालय होता है सेकंड नंबर का। ये सब हमने पश्चिम से पूरब तक बांटा है। तो इसमें क्या क्या, जैसे सबसे ऊपर जो इसमें आएगा काराकोरम की पहाड़ियाँ, जैसे के टू, के टू की जो पहाड़ियाँ हैं काराकोरम, ये इसी में आ जाएगा के टू। दूसरा हो जाएगा लद्दाख की श्रेणी, ये लद्दाख की श्रेणी भी यहीं पर होगी, और जास्कर की श्रेणी, और एक जो इसी में आ जाएगा नीचे की सबसे शिवालिक श्रेणी, और इसी में कैलाश पर्वत जो तिब्बत में स्थित है यहाँ पर आ जाएगा। बारालाचा की ये पहाड़ी है, चीन तिब्बत, और ये नामचा की इसी में आ जाएगी। माउंट एवरेस्ट भी इसी में स्थित होगा। तो आगे की स्लाइड में देखिएगा, ये ध्यान दीजिएगा, इसमें जो पाकिस्तान की पहाड़ियाँ कौन सी, सुलेमान की श्रेणी आ जाएगी। हिमालय पर्वत को पाकिस्तान में सुलेमान कहा जाएगा, हिमालय पर्वत को अफगानिस्तान में हिंदू कुश कहा जाएगा, और ऐसे ही नेपाल में सागरमाथा कहा जाएगा, जहाँ पर आ, माउंट एवरेस्ट भी है, माउंट एवरेस्ट, है ना। आगे देखिएगा आप, देखना उत्तर से दक्षिण की ओर जो विभाजन किया गया है, ये आप अगर हिमालय पर्वत मानते हैं तो हिमालय पर्वत में जो सबसे नीचे की जो पहाड़ियां हैं इनकी ऊंचाई करीब होगी सात सौ से और बारह सौ मीटर तक। सात सौ से बारह सौ मीटर तक हम शिवालिक कहेंगे। इसमें क्या आ जाएगा, शिवालिक। शिवालिक में क्या आ जाएगा, जैसे हरिद्वार इसी में होगा, हरिद्वार, है ना। और इसी में सारे दोन आ जाएंगे। दोन अभी आपको बताए थे क्या होते हैं दोन, जैसे देहरादून, देहरादून भी इसी में, केदारनाथ भी आ जाएगा, केदारनाथ, और इसी में बद्रीनाथ, बद्रीनाथ। ये सब कहाँ हैं, ये शिवालिक की पहाड़ियों में, यानी कि हमने इसके चार भाग किए हैं। जो सबसे ऊंचाई वाला है ट्रांस हिमालय, दूसरा है उससे नीचे वृद्ध हिमालय, वृद्ध greater, G R E A T R, greater Himalaya, ये ग्रेटर हिमालय। नंबर तीन आ जाएगा इसमें मध्य हिमालय या लघु हिमालय, माइनर या मीडियल, और नंबर फोर आ जाएगा सबसे नीचे का शिवालिक हिमालय। तो ट्रांस हिमालय में क्या है, इसमें तो काराकोरम, के टू या फिर जास्कर की श्रेणी, जास्कर या फिर पीर पंजाल जो हमने अभी पढ़ी है, पीर पंजाल, ये सब श्रेणियां ऊपर आ जाएंगी। और वृद्ध हिमालय में आ जाएगा हिमालय पर्वत, और नेपाल का जैसे अन्नपूर्णा, इसमें क्या आ जाएगा आ, ये mount everest, mount everest.
माउंट एवरेस्ट की पहाड़ियाँ भी इसमें, मकालू की पहाड़ियाँ होती है, मकालू, और एक अन्नपूर्णा की पहाड़ियाँ, अन्नपूर्णा ये नेपाल के क्षेत्र में पड़ेगी तराई में, अन्नपूर्णा ये किसमें, वृद्ध हिमालय में। तो क्वेश्चन आया कि ग्रेटर हिमालय किस में स्थित है, वृद्ध हिमालय में। अच्छा जी, हमारी काराकोरम या kanchenjunga या गोडविन ऑस्टिन कहाँ पर स्थित है, ट्रांस हिमालय में। और हरिद्वार या देहरादून किस में, हिमालय के या शिवालिक हिमालय में। तो हमने जो हॉरिजॉन्टल इसके पार्ट किए हैं वो चार किए हैं, यानी कि इस तरीके से चार भागों में विभाजित है हमारा हिमालय। ऐसे ही हम जो पार्ट करेंगे इसके, ये पश्चिम से पूरब में, नेक्स्ट लाइन में आप देखिएगा। हिमालय पर्वत श्रेणी कौन से होंगे, और हिमालय पर्वत श्रेणी को दो भागों में विभाजित किया गया है। कौन कौन सी श्रेणी में विभाजित किया गया है, ये टाइपिंग गलत हो गया। एक तो उत्तर से दक्षिण का विभाजन और एक पश्चिम से पूरब का विभाजन, पश्चिम से पूरब है ना, वेस्ट टू ईस्ट। तो इसके विभाजन में क्या देखिएगा आप, उत्तर से दक्षिण का जो विभाजन है यानी कि नॉर्थ से साउथ का जो आपको अभी बताया, तो सबसे ऊपर से कौन सा आ जाएगा, जैसे वृद्ध हिमालय, ये जो दिखा गया ना शेडेड पार्ट, वृद्ध हिमालय, ट्रांस हिमालय, फिर वृद्ध हिमालय, फिर मध्य हिमालय और लास्ट में क्या आ जाएगा इसमें आ, ये शिवालिक हिमालय। तो इसमें नेपाल का जो हिमालय, काली हिमालय, कुमायूं, यह भी आपको पश्चिम से पूरब आपको बताते हैं। तो इसमें ये पर्वत श्रेणी भी होती है, पटकाईबूम, नागा और लेपाटोल, मेजो की पहाड़ियाँ, जयंतिया, गारो खासी जयंतिया, ये यहाँ पर पड़ेंगे मेघालय में। तो ये मेघालय में हो जाएगा। आगे देखिएगा, उससे आपकी समझ आएगा नेक्स्ट स्लाइड से। कौन कौन से होते हैं, उत्तर से दक्षिण ट्रांस हिमालय, सेकंड नंबर पर आ जाएगा वृद्ध हिमालय, उसके बाद है फिर मध्य हिमालय और फोर्थ नंबर आ जाएगा शिवालिक हिमालय, जो आपको अभी पिछली स्लाइड में बताया है। तो आपको इनका क्रम ऐसे ही याद रखना है, ये ऊपर से नीचे की तरफ है, यानी कि नॉर्थ टू साउथ, उत्तर से दक्षिण। पश्चिम से पूर्व का विभाजन आप देखिएगा, पश्चिम से पूर्व पर नंबर एक कौन सा, पंजाब या कश्मीर हिमालय, नंबर दो आ जाएगा कुमायूं हिमालय और तीसरा नंबर होगा नेपाल हिमालय, नंबर फोर आ जाएगा इसमें असम हिमालय। तो कौन सा देखना, इसमें जो पांच नदियां इसको सीमा रेखा देखना। पहली जो नदी है सिंधु नदी, सिंधु नदी से और सतलज नदी के जो बीच का क्षेत्र होगा दूसरी नदी के, इसको हम पंजाब हिमालय, कश्मीर हिमालय कहेंगे। यानी कि यहाँ पर जो ये तमाम पहाड़ियाँ होंगी ये सब क्या है, पंजाब या कश्मीर हिमालय। और सतलज नदी से और काली नदी के बीच में, काली नेपाल की तराई से निकलती है नदी, ये तीसरी नदी है। इन दोनों नदियों के बीच का यानी कि सतलज का और काली नदी के बीच का क्षेत्र कुमायूं हिमालय, कुमायूं हिमालय के नाम से। और ऐसे ही थर्ड वन हो जाएगा इसमें तीसरा काली नदी और तीस्ता नदी, यानी कि चौथे नंबर की नदी हो जाएगी काली नदी और तीस्ता। तीस्ता नेपाल की तराई से निकलती है और इसके बीच का क्षेत्र हो जाएगा नेपाल हिमालय। और नंबर फोर तीस्ता नदी और ब्रह्मपुत्र नदी जो सबसे लास्ट में है अरुणाचल प्रदेश में, यानी कि अरुणाचल प्रदेश तक का क्षेत्र क्या आ जाएगा, असम हिमालय। तो पश्चिम से पूरब की तरफ जो इसका पार्टीशन किया गया है इस तरीके से, पश्चिम से पूरब, ये पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय और नंबर तीन आ जाएगा नेपाल हिमालय, नंबर फोर असम हिमालय। तो इनका आप ऐसे ही क्रम नोट कीजिएगा, इसके नोट नोट्स बनाते रहिए आप, साथ साथ नोट कीजिएगा। <clears throat> आगे देखते हैं, इसमें दिया गया है विशेषता और पहाड़, ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं कुछ। भारत का उच्चतम पर्वत कौन सा है? kanchenjunga, ये कहाँ पर पड़ेगा? नेपाल की तराई में। भारत पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर सहित उच्चतम पर्वत कौन सा है हमारा? माउंट टू है ना, Godwin Austen, mount two K, mount two K है ना, या के टू काराकोरम। अच्छा, गोडविन ऑस्टिन भी इसी का नाम है, कश्मीर में है। आगे इसमें थर्ड क्वेश्चन है, ये परीक्षाओं में आए हुए क्वेश्चन है, इन्हें भी आप एक साथ नोट कीजिएगा। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला अलावली अरावली पर्वत श्रृंखला, ये कहाँ कहाँ पर? अरावली जैसे दिल्ली में फैली है और हरियाणा में, हरियाणा और एक इसमें आ जाएगी राजस्थान, राजस्थान। दिल्ली में इसी का नाम रायसीना भी है, रायसीना, रायसीना इसी को बोलते हैं, या फिर अवशिष्ट पर्वत, क्या हो जाएगा? अवशिष्ट पर्वत भी ये उदाहरण है, और ये रिजिडली माउंटेन्स। आगे इसमें पश्चिमी घाट तथा दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी अन्नामुड़ी की, यह केरल में है अन्नामुड़ी की पहाड़ियाँ, इनको नीलगिरी की पहाड़ियाँ भी कहते हैं। अरावली पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। गुरु शिखर माउंट आबू के समीप राजस्थान में, ये जैनियों से संबंधित है, जैन धर्म से संबंधित। आगे रायसीना हिल्स नई दिल्ली के क्षेत्र जहां राष्ट्रपति भवन स्थित है, इसका विस्तार कहाँ है? अरावली पर्वत, अरावली पर्वत को ही नई ये दिल्ली में रायसीना हिल्स कहेंगे। देखना ये क्वेश्चन अभी रिपीट हुआ है। आगे पर्वत श्रृंखला जो दक्षिणी पठार को उत्तरी भारत से भौगोलिक रूप से विभाजित करती है, क्या है? विंध्यन पर्वतमाला, विंध्यन उसको जोड़ती है। पश्चिमी घाट को इस नाम से भी जाना जाता है सह्याद्री की पहाड़ियाँ। सह्याद्री कहाँ है पश्चिमी घाट में? ये महाराष्ट्र में स्थित है, महाराष्ट्र, सह्याद्री की पहाड़ियाँ। अच्छा, त्रयंबक की पहाड़ियाँ भी बोलते हैं इनको, त्रयंबक, त्रयंबक की पहाड़ियाँ। ओके, आगे इसमें वह पर्वत जिस पर प्रसिद्ध वैष्णो मंदिर स्थित है, त्रिकुटा। त्रिकुटा कहाँ पर आ जाएगा? जम्मू में, जम्मू जहाँ पर वैष्णो यात्रा के लिए भी जाते हैं, तो धार्मिक स्थल वहाँ हमारा बना हुआ है इस पर। आगे कैलाश पर्वत हिंदू पौराणिक कथाओं के भगवान शिव का निवास है तिब्बत में, मानसरोवर झील जहाँ पर मानसरोवर बना हुआ है, मानसरोवर। तो ये विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन हैं कि क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं, पर्वतों से या पहाड़ों से, आप इन्हें नोट कीजिएगा। आगे <clears throat> पूर्वी पहाड़ियाँ, जो पूर्वी क्षेत्र की पहाड़ियाँ कौन कौन सी, उसमें देखते हैं। देखना ये मैप है भारत का, तो आप इसे भी भरते रहिए, ब्लैंक मैप। उसमें पहले स्टेट आपको याद करने पड़ेंगे, जम्मू कश्मीर, हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान है ना, गुजरात, महाराष्ट्र। इस तरीके से आप इनको याद करते जाइए। इस बहाने से आपको स्टेट भी याद हो जाएंगे और उनमें फिर हम पहाड़ियाँ फिलअप करेंगे कि कौन सी पहाड़ी कहाँ पर है। देखना पूर्वी पहाड़ियाँ, इन्हें पूर्व का पूर्वांचल की पहाड़ियाँ भी कहते हैं। पूर्वांचल में कहाँ पर, जैसे दफला दफला फरात होती है पूर्वी भारत में, यानी कि अरुणाचल प्रदेश और असम में आ जाएंगी। ये इस भाग की बात हो रही है पूर्वी भारत, यहाँ पर दफला और इसमें। सेकंड इसमें आबोर की पहाड़ियाँ अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश सबसे अंतिम स्टेट आ जाएगा अरुणाचल प्रदेश, आबोर की पहाड़ियाँ। और थर्ड वन है इसमें मिसमी की पहाड़ियाँ, इसका पूर्वी और उत्तरी भाग चीन की सीमा को स्पर्श करता है। मिसमी की पहाड़ियाँ असम में और यहाँ पर आ जाएंगी अरुणाचल प्रदेश में, मिसमी की पहाड़ियाँ। आगे पटकई बुम की पहाड़ियाँ अरुणाचल प्रदेश में, ये यहीं पर पटकई बुम। अच्छा, नेक्स्ट इसमें नागा की पहाड़ियाँ, नागा की पहाड़ियाँ नागालैंड में, ये दिखा गया नागालैंड, ये ये अंतिम इसका यहाँ पर स्टेट है। मिजो की पहाड़ियाँ मिजोरम में, ये इसमें मिजोरम दिखा गया, मिजो की पहाड़ियाँ ये यहाँ पर स्थित है। मैप में फिल करते जाइए, आप चाहे तो इस पर नंबर डाल लीजिए, नंबर से आसानी रहेगी आपको। मिकिर की पहाड़ियाँ असम में, ये असम का क्षेत्र है यहाँ पर मिकिर की पहाड़ियाँ। तो अगर हम इसी में सारी का नाम लिख देंगे फिर इसमें ज़्यादा ही डेंस हो जाएगा, समझ नहीं आएगा, इसलिए नंबर डाल के आप नंबर डालते रहिए वहाँ पर। गारो की पहाड़ियाँ देखना, गारो खासी जयंतिया तीनों कहाँ है? मेघालय में। ये क्या है? बांग्लादेश के ऊपर ये मेघालय का क्षेत्र पड़ेगा। यहाँ पर गारो खासी जयंतिया की पहाड़ियाँ, गारो की पहाड़ियाँ। मेघालय में नेक रेक एक सबसे ऊंची चोटी होगी। क्वेश्चन आया कि नेक रेक की पहाड़ियाँ कहाँ हैं? गारो की पहाड़ियाँ में, यानी कि मेघालय में, जहाँ पर चेरापूंजी और मसिन नाम भी है। खासी की पहाड़ियाँ कहाँ है? मेघालय में। आगे जयंतिया की पहाड़ियाँ कहाँ? मेघालय में। तो इसी राज्य में ये क्या हुई हमारी पूर्वी पहाड़ियाँ। आप ये एक पेज पर ये सारे नोट किया कीजिए, है ना। एक तो हम ये करेंगे और फिर ऐसे ही दक्षिण की और हम उसकी पहाड़ियाँ लेंगे। आगे देखिएगा भारत के हिल्स, हिल स्टेशन कौन कौन से, जैसे अनंतनाग, अनंतनाग कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। डलहौजी, डलहौजी कहाँ? धौलाधर श्रेणी है हिमाचल प्रदेश में डलहौजी। दार्जिलिंग कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। ऐसे क्वेश्चन आए इनका मिलान करने के लिए आता है। गुलबर्ग किस राज्य में? जम्मू कश्मीर में। कसौली किस राज्य में? हिमाचल प्रदेश में, है ना। कोडई कनाल एक जगह का नाम है, टूरिस्ट पैलेस भी है तमिलनाडु में, है ना। पलानी की श्रृंखला पड़ेगी, आगे हम अभी बताएंगे पलानी सीरीज उसके बारे में। लोनावाला सह्याद्री की श्रृंखला है महाराष्ट्र में लोनावाला। महाबलेश्वर कहाँ है? महाराष्ट्र में। मनाली कहाँ है? कुल्लू घाटी में, हिमाचल प्रदेश में। माउंट आबू ऐसे ही राजस्थान में। मसूरी की जो पहाड़ियाँ उत्तराखंड में। नैनीताल आ जाएगा आपका उत्तराखंड में। और पंचमढ़ी मध्य प्रदेश में, है ना। सतपुड़ा की पहाड़ियाँ यहाँ पर पड़ती हैं, जिसमें यहाँ से नर्मदा नदी भी निकलती है अमरकंटक से। ऊटी की पहाड़ियाँ, ऊटी कहाँ पर है? ऊटी की पहाड़ियाँ तमिलनाडु में। ऐसे ही कन्नूर की पहाड़ियाँ, कन्नूर की पहाड़ियाँ हो जाएंगी तमिलनाडु में स्थित हैं। ऐसे ही इसी प्रकार आगे बढ़ते हैं। तो ये पंचमढ़ी की पहाड़ियाँ। ऊटी की पहाड़ियाँ कहाँ है? ऊटी तमिलनाडु में। नीलगिरी की पहाड़ियाँ पड़ती है, जिनको इलायची की पहाड़ी भी कहते हैं, नीलगिरी। देखिए क्वेश्चन कई बार आया कि ऊटी कहाँ पर स्थित है। <clears throat> Kannur, Kannur कहाँ पर है? तमिलनाडु में है कन्नूर। अच्छा, ये सापुटारा, सापुटारा सह्याद्री गुजरात में पड़ेगा, एक हिल स्टेशन है। और हर्सली हिल्स ये आंध्र प्रदेश में है। आंध्र प्रदेश में जो यहाँ पर एक नालकोंडा की या नल्लामलाई की यहाँ पर पहाड़ियाँ पड़ती हैं। आगे देखिएगा आप। <clears throat> आगे है गुजरात की पहाड़ियाँ, जो गुजरात पश्चिमी क्षेत्र में पड़ेगा, तो गुजरात ये स्टेट दिया गया है। गुजरात की कौन कौन सी पहाड़ियाँ, तो मैप में बढ़ते रहिए आप साथ साथ। एक तो मांडव की पहाड़ियाँ, मांडवी की पहाड़ियाँ भी बोलते हैं, मांडवी की पहाड़ियाँ, ये कहाँ, गुजरात में, तो एक पहाड़ी तो हुई। कच्छ की पहाड़ियाँ, कच्छ दूसरी पहाड़ी कच्छ में हो जाएगी। तीसरी है फिर ये बरदा की पहाड़ियाँ, बरदा यहाँ पर हो जाएगा तीसरा। अच्छा नंबर फोर गिरनार की पहाड़ियाँ, गिरनार यहाँ पर इसमें, तो चार पहाड़ियाँ ही हुई। और ऐसे ही गिर की पहाड़ियाँ, ये गिर की पहाड़ियाँ भी इसी के पास हो जाएंगी यहाँ को, है ना। तो ऐसे आपको याद रखना है कि टोटल कितनी है, पांच पहाड़ियाँ हो जाएंगी इसमें। तो ऐसे हम इसको मैप को फिल करते रहेंगे, इससे और भी ये हमारे लर्न हो जाएगा साथ साथ। महाराष्ट्र में कौन कौन सी पहाड़ी है, पहले महाराष्ट्र देख लेते हैं। देखना मैप में जो दिया गया है महाराष्ट्र, ये ऐसे आप एक मोबाइल में डाउनलोड कर लेना, ये मैप जो होगा इसमें फिजिकल लिखना, फिजिकल मैप विद नेम, तो ये आएगा, उसमें आपको रिवीजन करते रहना है। फिर देखना सातमाला की पहाड़ियाँ, सातमाला कहाँ है, महाराष्ट्र में पहाड़ियाँ, सातमाला की पहाड़ियाँ। दूसरा दिया है फिर अजंता एलोरा की, अजंता एलोरा की गुफाएं भी और पहाड़ियाँ भी महाराष्ट्र में आ जाएगा। तीसरा हरीशचंद्र की पहाड़ियाँ, महाराष्ट्र में हरीशचंद्र, तो तीन पहाड़ियाँ हुई। नंबर फोर बालाघाट की पहाड़ियाँ, ये बालाघाट हो जाएगा नंबर फोर। और ऐसे इसमें महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ, ये महाबलेश्वर हो जाएगा। तो आप इसमें मैप में साथ साथ ये भरते रहिएगा, उससे आपका ये रिवीजन होता रहेगा। और एक दी है कालसुबाई की पहाड़ियाँ, ये कालसुबाई, तो कितनी हो जाएंगी इसमें, तीन और तीन छः पहाड़ियाँ। तो यहाँ पर नंबर लिख लिया कीजिए कि इसमें छः पहाड़ियाँ हैं। गुजरात में जैसे पांच पहाड़ियाँ थी, ऐसे नाम लिखेंगे, उससे आपको याद करने में आसानी होगी। अल्टीमेटली हमें याद ही करना पड़ेगा ये सब। नेक्स्ट देखते हैं, देखना कर्नाटक की पहाड़ियाँ, कर्नाटक में कौन कौन सी, तो एक बार मार्क कर लेते हैं। कर्नाटक में ये कर्नाटक, और गुजरात में तो एक ही है यहाँ पर, ये सॉरी गोवा, गोवा जो दिखा है इसमें कोंकण की पहाड़ियाँ, कोंकण, कोंकण तट भी है और कोंकण की पहाड़ियाँ, गोवा छोटा सा स्टेट पड़ेगा। कर्नाटक में कौन कौन सी देखते हैं, ये कुंड, ये कुंडरमुख या केंद्रमुख भी लिख देते हैं इसको कभी कभी, केंद्रमुख, ये सही से टाइप नहीं हुआ मुझसे, उसके लिए सॉरी। तो केंद्रमुख की पहाड़ियाँ कहाँ है, कर्नाटक में, ऐसे मार्क कर लेंगे। दूसरा बाबा ये बुद्धनगिरी की पहाड़ियाँ, बाबा बुद्धनगिरी कर्नाटक में। अच्छा आगे ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ कर्नाटक में आ जाएंगी, नंबर तीन। नंबर फोर नीलगिरी की पहाड़ियाँ, ये कर्नाटक में। देखना नीलगिरी के वैसे केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक तीनों में है। तो इस तरीके से ये मैप में फिल करते रहेंगे हम ये साथ साथ। आगे तमिलनाडु की देखते हैं पहाड़ियाँ कौन कौन सी है, तो पहले तमिलनाडु पर हम मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर ये क्या है, तमिलनाडु स्टेट है यहाँ। तो तमिलनाडु की क्या, ये पालनी की पहाड़ियाँ, तो पहले क्या यहाँ पर पालनी की पहाड़ियाँ तमिलनाडु में। दूसरा दिया गया है इलायची की पहाड़ियाँ, इसमें पालनी की पहाड़ियाँ, इलायची की पहाड़ियाँ, यानी कि नंबर सेकंड हुआ है। नंबर तीन यहाँ पर है सेनकोट्टा की पहाड़ियाँ, ये दर्रा भी और पहाड़ियाँ भी, सेनकोट्टा है ना, क्या है सेनकोटा, कोटा लिख लो या कोटा, सेनकोटा दर्रा भी है यहाँ पर एक दर्रा पासिर। आगे जावादी की पहाड़ियाँ, ये जावादी की तमिलनाडु में। और नंबर इसमें फाइव आ जाएगा शिवराय की पहाड़ियाँ, ये शिवराय की पहाड़ियाँ हो जाएंगी ऊपर की तरफ को, ये नंबर पाँच। नंबर छः आप देखिएगा पचाई मलाई की पहाड़ियाँ, ये पचाई मलाई भी तमिलनाडु में होगा। अच्छा, नेक्स्ट इसमें सिमरू मलाई की पहाड़ियाँ, ये सिमरू मलाई तमिलनाडु में है, सिमरू मलाई। तो आगे देखिएगा इलायची की पहाड़ियाँ, इलायची की पहाड़ियाँ ये तमिलनाडु और केरल के बॉर्डर पर पड़ेंगी, है ना। इलायची की पहाड़ियाँ, या कहिए यहाँ पर पालघाट भी पड़ता है एक, केरल और तमिलनाडु के बीच में पालघाट, जिसको पार करके हम तमिलनाडु जाते हैं। आगे दिया गया है अन्नामलाई की पहाड़ियाँ, ये भी तमिलनाडु में हो जाएगी अन्नामलाई। तो देखना इसमें पहाड़ियों की संख्या काफ़ी है, आप इन्हें नोट करते रहिए। यहाँ पर जैसे नंबर डालेंगे ना वन टू थ्री फोर है ना फाइव सिक्स, इसी तरीके से आप यहाँ भी मार्क डालेंगे। अगर इसके अंदर आपने लिखे हैं तो उसमें काफ़ी डेंस हो जाएगा, बहुत ही घना लिखा जाएगा। तो आप नंबर डालिएगा इसमें मैप में भी एक दो तीन कि एक नंबर पर कौन सी लिखी है, दो नंबर पर कौन सी पहाड़ियाँ, तो ऐसे आप नोट करते रहिएगा। साथ साथ एक और यहाँ की देखिएगा, नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं आंध्र प्रदेश की पहाड़ियाँ। आंध्र प्रदेश की पहाड़ियाँ, पहले आंध्र प्रदेश को हम मार्क करते हैं कि कहाँ है आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश की जो पहाड़ियाँ, ये आंध्र प्रदेश राज्य है, इसकी पहाड़ियों को मार्क करते हैं। देखना एरामाला की पहाड़ियाँ, ये एरामाला की पहाड़ियाँ यहाँ पर हैं आंध्र प्रदेश में। सेकंड नंबर शेषचलम की पहाड़ियाँ, या शेषचलन, ये दूसरी कौन सी है, पहली दूसरी, यहाँ पर भी मार्क करेंगे पहला और दूसरा। तो इस तरीके से मार्क करते रहेंगे यहाँ पर। नंबर तीन हो जाएगा नल्ला मलाई की पहाड़ियाँ, ये नल्ला मलाई की हो जाएगी नंबर तीन पर। नंबर फोर देखिएगा आप इसमें, ये वेलिकोंडा की पहाड़ियाँ, ये वेलिकोंडा की पहाड़ियाँ नंबर चार पर, यहाँ नंबर फोर लिखेंगे ऐसे। नंबर पाँच पर है इसमें पालकोंडा की पहाड़ियाँ, ये पालकोंडा की पहाड़ियाँ number five. And number six आ जाएगा नागरी की पहाड़ियाँ, ये क्या आ जाएगी नागरी, नंबर हमने छः पर लिखा है। तो क्या आंध्र प्रदेश की ये सारी हमारी पहाड़ियाँ हो जाएंगी ऐसे। नेक्स्ट उड़ीसा की पहाड़ियाँ, उड़ीसा राज्य में देखना कौन कौन से, पहले उड़ीसा को हम मार्क करते हैं, ये उड़ीसा राज्य है, ये उड़ीसा दिया गया है, तो इसकी पहाड़ियाँ कौन कौन सी होंगी। जैसे ये अस्सिया की पहाड़ियाँ, अस्सिया पहले नंबर पर क्या, अस्सिया की पहाड़ियाँ, ये फर्स्ट नंबर हो जाएगा। दूसरे नंबर पर लिखा है फिर गढ़जात की, है ना, गढ़जात की पहाड़ियाँ उड़ीसा में नंबर दो पर। नंबर तीन पर आइएगा आप टिकरपरा या टिकरपारा, टिकरपारा की पहाड़ियाँ नंबर तीन पर टिकरपारा। और नंबर फोर पर आप देखिएगा, नंबर तीन पर थी नंबर नयागढ़, ये नयागढ़ की पहाड़ियाँ नंबर फोर पर है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, ऐसे इनके मैप में फिल करते रहेंगे और याद भी होते रहेंगे। स्टेट वाइज आप इसको याद कीजिए। तो ये हमारी कुछ पहाड़ियाँ थी और इसके आप नोट्स बनाते रहिए। मैं आशा करता हूँ कि आपकी समझ आया होगा, अगर नहीं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आप लिख कर बताइएगा, आपका हम पूरा पूरा सहयोग करेंगे।
तो बार बार इनका रिवीजन किया कीजिए, क्योंकि रिवीजन से ही हमारी चीज़ कोई लॉन्ग टाइम तक याद रहेगी। याद करना और याद रखना दोनों अलग अलग बातें हैं। याद कोई भी कर सकता है, दो तीन दिन तक याद हो जाएगा, लेकिन दो तीन महीने बाद उसको रिवीजन कीजिए तो उसमें याद नहीं आएगा तब ये। इसलिए आप नोट्स बनाते रहिए और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतने आप इसको रिवीजन करते रहिए, है ना। आठ दिन में कम से कम एक बार रिवीजन होना चाहिए हमारे पूरे चैप्टर्स का। Okay, thank you.